नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। कृषि बिल किसानों और सरकार के लिए आफत बन गया है। केंद्र सरकार सितंबर माह में तीन नए कृषि विधेयक लाई थी, जिस पर राष्ट्रपति की मुहर लगने के बाद वे कानून बन चुके हैं। लेकिन किसानों को ये कानून रास नहीं आ रहे। किसान इन तीन कृषि विधेयक बिलों के विरोध में आंदोलन भी कर रहे हैं। कृषि कानून के खिलाफ किसान संगठनों का आंदोलन खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। हालात दिन प्रतिदिन लगभग बेकाबू होते जा रहे हैं। दरअसल केंद्र सरकार ने जब से इस कानून को संसद में बिल के रूप में पेश किया, तभी से किसानों और विपक्षी दलों ने इसका विरोध शुरू कर दिया था। इन बिलों के विरोध में तमाम ऑपोजिशन पार्टियां और किसान का एक बड़ा समूह विरोध कर रहा है। पंजाब में तो इसके खिलाफ रेल रोको आंदोलन शुरू किया गया था और किसान बिल जो अब कानून बन गया है उसको खत्म करने की मांग करने लगे हैं। लेकिन जब उनके बात सिरे नहीं चढ़ी तो उन्होंने आंदोलन को उग्र रूप दे दिया। इस आंदोलन में पंजाब सहित हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान तथा कई अन्य राज्यों से किसान शामिल हो गए और उन्होंने दिल्ली में प्रवेश करने के कई बॉर्डरों को घेर लिया। किसान अपनी मांगों को लेकर दो माह से अधिक समय से धरनारत हैं। इसी बीच किसान नेताओं और सरकार के बीच करीब 12 दौर की वार्ता भी हुई, लेकिन नतीजा कुछ भी नहीं निकला। नतीजा निकलता ना देख और अपनी मांगों को पूरा होता ना देख किसानों ने 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली निकालने की घोषणा भी कर दी, जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि किसान दिल्ली में ट्रैक्टर रैली निकाले या नहीं, इसका फैसला दिल्ली पुलिस करे और उनका रूट निर्धारित करे। ट्रैक्टर रैली को लेकर दिल्ली पुलिस और किसान संगठनों के नेताओं के बीच कई दौर की वार्ता भी हुई और रूट का निर्धारण भी किया गया। लेकिन 26 जनवरी को जो हुआ उसने पूरे देश की जनता को झकझोर कर रख दिया। आखिर किसान क्यों सड़कों पर उतर आए हैं? आइए समझते हैं कि इस आंदोलन की जड़ क्या है। कृषि सुधार से जुड़े तीन विधेयकों में से दो विधेयकों को राज्यसभा में 20 सितंबर 2020 को पेश किया गया। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने विधेयकों को सदन में रखा। कृषि संबंधी बिलों को राज्यसभा में कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य विधेयक 2020 तथा कृषक कीमत आश्वासन एवं कृषि सेवा करार विधेयक 2020 ध्वनिमत से पारित कर दिया गया।
सदन में जबरदस्त हंगामे और विवाद के बीच राज्यसभा में दो किसान बिल ध्वनित से पास कर दिए गए। इस दौरान विपक्षी पार्टियों ने सदन में जमकर नारेबाजी की और आरोप लगाया कि सदन की कार्यवाही नियमों के खिलाफ हुई है। दोनों बिल लोकसभा से पहले ही पास हो चुके हैं। अब ये बिल राष्ट्रपति के पास भेजे जाएंगे। किसानों को सबसे बड़ा डर न्यूनतम समर्थन मूल्य खत्म होने का है। उससे पहले जानते हैं कि क्या है न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी क्या है। किसानों को अपने फसल में नुकसान नहीं हो, इसके लिए देश में किसानों के लिए एमएसपी की व्यवस्था लागू की गई। इसमें अगर फसल उत्पादन की कीमत बाजार के मुताबिक कम मिलती है तो सरकार उसे एमएसपी के हिसाब से खरीद लेती है। एमएसपी में सभी फसलों का न्यूनतम मूल्य तय कर दिया जाता है ताकि किसानों को नुकसान से बचाया जा सके। एमएसपी पूरे देश के लिए एक होती है। साथ ही राज्य की सरकारें अपने अपने राज्यों के किसानों के लिए एमएसपी प्रदान करती है। इस कानून के जरिए सरकार ने मंडी से बाहर भी कृषि कारोबार का रास्ता खोल दिया है। मंडी से बाहर भी ट्रेड एरिया घोषित हो गया है। मंडी के अंदर लाइसेंसी ट्रेडर किसान से उसकी उपज एमएसपी पर लेते हैं, लेकिन बाहर कारोबार करने वालों के लिए एमएसपी को बेंचमार्क नहीं बनाया गया है, इसीलिए मंडी से बाहर एमएसपी मिलने की कोई गारंटी नहीं है। दूसरा डर, सरकार ने कृषि कानून में मंडियों को खत्म करने की बात कहीं पर भी नहीं लिखी है, लेकिन उसका इंपैक्ट मंडियों को तबाह कर सकता है। इसका अंदाजा लगाकर किसान डरा हुआ है, इसीलिए आड़तियों को भी डर सता रहा है। इस मसले पर ही किसान और आड़ती एक साथ हैं। उनका मानना है कि मंडियां बचेगी तभी तो किसान उसमें एमएसपी पर अपनी उपज बेच पाएगा। तीसरा डर, इस बिल से वन कंट्री टू मार्केट वाली नौबत पैदा होती नजर आ रही है, क्योंकि मंडियों के अंदर टैक्स का भुगतान होगा और मंडियों के बाहर कोई टैक्स नहीं लगेगा। अभी मंडी से बाहर जिस एग्रीकल्चर ट्रेड की सरकार ने व्यवस्था की है उसमें कारोबारी को कोई टैक्स नहीं देना होगा, जबकि मंडी के अंदर औसतन 6 से 7 फीसदी तक मंडी टैक्स लगता है। किसानों की ओर से यह तर्क दिया जा रहा है कि आड़ती या व्यापारी अपनी 6 से 7 फीसदी टैक्स का नुकसान ना करके मंडी से बाहर खरीद करेगा, जहां उसे कोई टैक्स नहीं देना है। इस फैसले से मंडी व्यवस्था खराब होगी, मंडी समिति कमजोरी होगी, तो किसान धीरे-धीरे बाजार के हवाले हो जाएगा, जहां उसकी उपज का सरकार द्वारा तय रेट से अधिक भी मिल सकता है और कम भी।
चौथा डर, किसानों की इस चिंता के बीच राज्य सरकारों को भी इस बात का डर सता रहा है कि अगर निजी खरीदार सीधे किसानों से अनाज खरीदेंगे तो उन्हें मंडियों में मिलने वाले टैक्स का नुकसान होगा, जिसे वे विकास कार्य में इस्तेमाल करते हैं। एक बिल कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से संबंधित है। इसमें किसानों के अदालत जाने का हक छीन लिया गया है। कंपनियों और किसानों के बीच विवाद होने की सूरत में एसडीएम फैसला करेगा। उसकी अपील डीएम के यहां होगी, ना कि कोर्ट में। किसानों को डीएम, एसडीएम पर विश्वास नहीं है, क्योंकि उन्हें लगता है कि इन दोनों पदों पर बैठे लोग सरकार के हक में ही फैसला देंगे। केंद्र सरकार जो बात एक्ट में नहीं लिख रही है, उसका ही वादा बाहर कर रही है। इसीलिए किसानों में भ्रम फैल रहा है। सरकार अपने ऑफिशियल बयान में एमएसपी जारी रखने और मंडियां बंद ना होने का वादा कर रही है। पार्टी फोरम पर भी यही कह रही है, लेकिन यही बात एक्ट में नहीं लिख रही, इसीलिए शंका और भ्रम है। किसानों को लगता है कि सरकार का कोई भी बयान एग्रीकल्चर एक्ट में एमएसपी की गारंटी देने की बराबरी नहीं कर सकता, क्योंकि एक्ट की वादा खिलाफी पर सरकार को अदालत में खड़ा किया जा सकता है, जबकि पार्टी फोरम और बयानों का कोई कानूनी आधार नहीं है। हालांकि सरकार सिरे से किसानों की इन आशंकाओं को खारिज कर रही है, लेकिन किसान मना मानने को तैयार नहीं है। किसानों की स्थिति पर भी एक नजर डालते हैं। आज भी भारत के कई छोटे किसान के पास उपयुक्त निवास स्थल नहीं है, जबकि बड़े किसानों का बहुत सुधार हुआ है। छोटे भूमिधारकों और सीमांत किसानों की हालत अब भी असंतोषजनक है। किसान पूरे देश का भरण पोषण करते हैं और आज इन किसानों की मेहनत के कारण ही हम शांति से अपने घर पर बैठकर भोजन कर पा रहे हैं। लेकिन एक दुखद सत्य यह भी है कि वे साहूकार और बैंकों के कर्जे के तले और भुखमरी से जूझ रहे हैं। खेती में मौसमी आपदाओं, सरकारी कुव्यवस्थाओं, खेती में घाटे और किसानों पर आर्थिक संकट आने के कारण करीब ढाई तीन दशक से किसानों की आत्महत्याओं का यह दौर जारी है। किसानों द्वारा इस विधेयक का विरोध क्यों हो रहा है, यह भी आपको बताते हैं। पहली बात, किसान संगठनों का मत है और उनका कहना है कि केंद्र सरकार द्वारा लाए गए इस कृषि विधेयक 2020 से किसानों को नहीं बल्कि पूंजीपतियों और कॉरपोरेट घरानों को ज्यादा फायदा होगा। नए बिल के अनुसार सरकार सिर्फ अति असाधारण परिस्थितियों जैसे अकाल, युद्ध और दूसरी प्राकृतिक घटनाओं में ही वस्तुओं की सप्लाई पर नियंत्रण लाएगी।
दूसरी बात, इस नए कानून के अनुसार किसान अब कृषि उत्पाद विपणन समिति के अलावा भी अपनी फसल देश में कहीं भी बेच सकेगा। केंद्र सरकार का कहना है कि इस नए कानून से किसानों को मंडी से बाहर भी अपनी फसल बेचने की आजादी मिलेगी। किसान दूसरे राज्यों में जाकर अपनी फसल बेच सकेगा। इसके अलावा किसानों को मंडियों को कोई फीस भी नहीं देनी होगी। इसे लेकर किसानों का मत है कि केंद्र सरकार ने कृषि विधेयक 2020 में यह स्पष्ट नहीं किया है कि मंडी से बाहर फसल बेचने पर किसानों को अपनी फसल का न्यूनतम मूल्य यानी एमएसपी पर मिलेगा या नहीं। किसानों को यह भी डर है कि फसल उत्पादन ज्यादा होने पर जो उत्पादन मंडियों में नहीं बिकेगा उसे व्यापारी मंडियों के बाहर ही कम कीमत पर फसल खरीदेंगे और वहां एमएसपी की कोई गारंटी सरकार ने नहीं दी है। तीसरी बात, केंद्र सरकार द्वारा पारित इस नए कृषि विधेयक 2020 कानून के अनुसार अब किसान फसल उगाने से पहले ही व्यापारी से अपनी फसल का समझौता कर सकते हैं। इस समझौते के अनुसार फसल उत्पादन की कीमत और उसकी गुणवत्ता ये जैसी बातों को शामिल किया गया है। इस समझौते के तहत व्यापारी को फसल की डिलीवरी के समय ही दो तिहाई राशि का भुगतान करना पड़ेगा और बाकी का पैसा तीस दिन के अंदर देना होगा। साथ ही खेत से फसल उठाने की जिम्मेवारी भी व्यापारी की होगी। कृषि विधेयक 2020 पर किसानों का कहना है कि सरकार ने भले ही फसल का भंडारण करने की अनुमति दे दी है, लेकिन किसानों के पास फसल का भंडारण करने की उपयुक्त और उत्तम व्यवस्था ही नहीं है, जबकि व्यापारियों के पास फसल का भंडारण करने की व्यवस्था होती है। ऐसे में फसल की कीमत तय करने का अधिकार बड़े व्यापारियों या कंपनियों के पास आ जाएगा और किसानों की भूमिका ना के बराबर हो जाएगी और फिर किसान वापस से बंधुआ मजदूर बन जाएंगे। यह बात बिल्कुल सही है कि मंडियों में एक साथ कई दिक्कतें आती हैं, किसान इससे खुश भी नहीं है, लेकिन सरकार की नई व्यवस्था भी ठीक नहीं है। यह अध्यादेश कहता है कि बड़े कारोबारी सीधे किसान उपज खरीद कर सकेंगे, लेकिन शायद सरकार यह नहीं जानती कि जिन किसानों के पास मोल भाव करने की क्षमता नहीं है और जो व्यापार करना नहीं जानते, वे सीधे साधे किसान भाई चाणक्य सोच वाले व्यापारियों से कैसे जीत कर लाभ उठा पाएंगे।
सरकार एक राष्ट्र एवं एक मार्केट बनाने की बात कर रही है, लेकिन उन्हें नहीं पता कि भारत का किसान जो अपने जिले में अपनी फसल नहीं बेच पाता, वह दूसरे राज्य और दूसरे जिले में कैसे उपज बेच पाएंगे और क्या उनके पास इतने साधन हैं और क्या वह उतने सक्षम हैं कि अपनी उपज को दूसरे जिले में किसी साधन से ले जाकर बेच पाए और क्या वह इसका खर्च उठा पाएंगे। इस अध्यादेश की धारा चार में बताया गया कि किसान को उसकी उपज का पूरा पैसा तीन कार्य दिवस में दे दिया जाएगा, परंतु किसान का पैसा व्यापारियों पर फंसने के बाद उसे दूसरे मंडल या प्रांत में बार-बार चक्कर काटने पड़ेंगे। एक या दो बीघा वाले किसान के पास ना तो इतना पैसा है और ना ही इतना ज्ञान है कि वह इन व्यापारियों से जीत पाए और ना ही किसानों को इंटरनेट पर अपना माल बेचना आता है। अंत में वह इनके बीच फंसकर रह जाएगा। यही कारण है कि किसान इसके विरोध में है। किसानों की अहम मांगे क्या है, आइए बताते हैं आपको कि आंदोलनकारी किसान संगठन केंद्र सरकार से तीन कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग कर रहे हैं और इनकी जगह किसानों के साथ बातचीत कर नए कानून लाने को कह रहे हैं। उन्हें आशंका है लाए गए नए कानूनों कृषि क्षेत्र भी पूंजीपतियों पर कॉरपोरेट घरानों के हाथों में चला जाएगा और इसका नुकसान किसानों को होगा। लेकिन केंद्र सरकार साफ कर चुकी है कि किसी भी कीमत पर कृषि कानून को ना तो वापस लिया जाएगा और ना ही उसमें कोई फेरबदल किया जाएगा। आइए आपको बताते हैं कि किसानों की मांगे क्या-क्या हैं। तीनों कृषि कानूनों को वापस लिया जाए क्योंकि ये किसानों के हित में नहीं है और कृषि के निजीकरण को प्रोत्साहन देने वाले हैं। इनके होर्डर्स और बड़े कॉरपोरेट घरानों को फायदा होगा। एक विधेयक के जरिए किसानों को लिखित में आश्वासन दिया जाए कि एमएसपी और कन्वेंशनल फूड ग्रेन खरीद सिस्टम खत्म नहीं होगा। किसान संगठन कृषि कानूनों के अलावा बिजली बिल 2020 को लेकर भी विरोध कर रहे हैं। केंद्र सरकार के बिजली कानून 2003 की जगह लाई गई बिजली संशोधित बिल 2020 का विरोध किया जा रहा है। प्रदर्शनकारियों का आरोप है कि इस बिल के जरिए बिजली वितरण प्रणाली का निजीकरण किया जा रहा है। इस बिल से किसानों को सब्सिडी पर या फ्री बिजली सप्लाई की सुविधा खत्म हो जाएगी। चौथी मांग एक प्रावधान को लेकर है जिसके तहत खेती का अवशेष जलाने पर किसान को पांच साल की जेल और एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना हो सकता है।
प्रदर्शनकारी यह भी चाहते हैं कि पंजाब में पराली जलाने के चार्ज लगाकर गिरफ्तार किए गए किसानों को छोड़ा जाए।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.